असलाम अलेकुम नेक्स कोशन नमबर 7 है जिसमें A की वैल्यू हमारे पास गिवन है B की वैल्यू भी गिवन है एंड वैरिफाइग करना है हमने सेकिंड पार्ट करना है A B का इन्वर्स इकल टो B इन्वर्स A इन्वर्स तो सबसे पहले हम इसको पेज़ पे लिखते हैं और पिर इनको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले पेज़ पे जब लिख लेंगे तो पिर हमने लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड सॉल्व करनी है तो A B हमने लिख लिए हमारे पास सबसे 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 पहले हम्हें लेफ्ट içंड करें contenu के left hand side में A B आरब bracket में सबसे पहले हम A B find करेंगे A B का मुझा है कि दोनों को multiply करना है दोनों को क्या करना है multiply तो A B में पहले A की value आजेगे में पास उसके बाद B की value आजेगी तो जब multiplication matrices की करते हैं तो उसमें हम पहले में लगाते हैं row wise और दूसरे में क्या लगाते हैं column wise जितनी rows हैं उतने row wise और इतर क्या लगाते हैं column wise तो यह हमारे पास column wise लगा आगे हमारे पास तरीका किया है कि tail को tail से multiply करना है उसके बाद plus का sign फिर head को head से करना है फिर head को head से करना है तो पहले tail को tail से करेंगे तो three into हमारे पास क्या आजेगा two plus उसके बाद क्या आगे हैड को हेड से करेंगे तो two into minus है two into minus का three तो ये पहली row खतम होगी अब जो है पहला column खतम होगी उसके बाद next column में जाएंगे row पहली है तो इसकी लिए पहली row में रहेंगे तो वो हमारे पास tail को tail से किया तो 3 x 4 2 x 5 तो ये tail tail plus head head होगी अब हमारे पास row 1 खत्म होगी second row में आगे second row में tail को tail से किया 1 x 2 x 1 x 2 x – 1 x – 3 फिर second column के लिए करें तो 1 x 4 x 5 तो अब हमारे पास trick भी है जसके लिए हमने चेक करना है कि multiplication हमारे पास ठीक हुई है या नए तो यह तेखें ब्रेक्ष में देखना है आपने टू तू आ रहा रहा है मैनास तुरी मैनास तूरी मैनास ती आ रहा है टू तूर आ रहा है फॉर फॉर आ रहा है 10 2 1 0 2 plus minus minus plus ہو گیا تو یہ हमारे पस 3 1 0 3 आगे उसके बाब 4 1 0 4 minus minus plus 5 1 0 5 तो यह हमारे पस multiplication थी उसके बाद 6 minus 6 क्या बनेगा हमारे पस A B का answer आजएगा 6 minus 6 करेंगे तो वो आजएगा 0 12 minus 10 करेंगे तो 2 2 plus 3 करेंगे 5 4 plus 5 करेंगे तो 9 आजएगा हमारे पस हम determinant find करते हैं लेकर यहां हम adjoint पहले find कर लेते हैं तो adjoint find करेंगे तो adjoint में diagonal की जगा चेंज और non-diagonal के sign चेंज diagonal के आरा है 0,9 तो 09 की जगा चेंज कर देंगे 9 और 0 हो जाएगा बाकी non-diagonal के sign चेंज तो माइनस 5 हो जाएगा और इतर क्या हो जेगा माइनस का 2 अब हमने a b का determinant भी लेने a b का कह लेने तो a b का determinant लेंगे तो उसके लिए state line पहले लगाना जुरूरी है 0,2,5 और 9 तो determinant के लिए क्या करते हैं diagonal को आपस में multiply करते हैं फिर minus non-diagonal को multiply करते हैं diagonal को multiply किया 0 आगया हमारे पास minus non-diagonal को किया 5,2,10 तो 0,9,0 था इसी 0 minus 10 तो minus 10 आगया a b का हमारे पास determinant अगर determinant non-zero हो मलब 0 के equal ना हो तो फिर उसका inverse possible होता है अगर 0 आ जाता है तो फिर possible नहीं होना था तो अब सबसे पहले हम a b का inverse find करेंगे उसका formula हमें पता होना जी formula क्या है 1 over a b का determinant 1 over a b का determinant multiply हमारे पास आएगा adjoint of a b adjoint of a b तो अब हम उनकी value put कर देंगे 1 over minus 10 हमारे पास as it is आगया adjoint of a b हमने find किया वा था उसकी हमने value put करनी है तो adjoint हमारे पास क्या आएगा था 9 minus 2 minus 5 और 0 तो इसको आगे भी हम simplify कर सकते हैं लेकर अभी फिलाल हम यहां तक रहने देंगे और इसका नाम अक्विया नंबर 1 रख देंगे इसका नाम अक्विया नंबर क्या रख देंगे 1 ताकि जब second part मालब right hand side करें तो उसको भी नाम देके हम चेक कर सकें कि answer equal आ रही है या नहीं आ रही है अब हम right hand side solve करेंगे तो right hand side के लिए हमारे पास दो चीज़ें आ रही है B inverse और A inverse क्या फाइंड करना हम ले B का inverse और इदर हमारे पास क्या फाइंड होना है A का inverse तो इन दोनों के लिए हमारे पास पहले B matrix का होना जरूरी है तो B की value हमने लिख लिए वो हमारे पास क्या है 2, 4, minus 3, minus 5 इसी तरह A की value हमें चाहिए वो हमारे पास B है वो क्या हमारे पास 3, 2, 1, minus 1 अब हमने इनके determinant फाइंड करने है क्या find करने है determinant determinant find करेंगे line सीधी लगाना ज़रूरी है 2, 4, minus 3, minus 5 तो यह B का determinant है तो अगर हम determinant जब find करते है line सीधी नहीं लगाते तो नहीं find हो सकता तो इसमें भी non diagonal को multiply की है minus non diagonal को करेंगे तो वो हमारे पास minus 12 आजएगा minus 10, minus minus plus 12 हमारे पास इसका भी inverse possible है अब हम A का find करते है तो इधर भी तोनों तरफ straight line आगी इधर भी आजएगे है मारे पास right side पे भी 3, 2, 1, minus 1 अब इनका determinant हम find करते है क्या find करते है determinant determinant find करेंगे तो क्या हैगा diagonal को multiply करेंगे 3 into minus 1, minus 2 into 1 तो क्या आगए minus 3 into minus 2 आगए minus तो minus 3, minus 2, minus 5 वो भी हमारे पास क्या है non zero तो इसका मालब है कि multiplication inverse possible है अब दोनों के adjoint find करेंगे क्या find करेंगे adjoint तो इधर हम find करेंगे adjoint of B तो adjoint of B करेंगे तो B के diagonal की जगां चाहें करते हैंगे diagonal की क्या करते हैं जगां चाहेंगे तो क्या आजाएगा मारे पास 2 minus 5 की जगा यह उपर चला जाएगा मालब minus 5 इधर और 2 इधर बाकी दोनों के sign चाहेंगे तो 4 के साथ क्या आजाएगा minus और 3 के साथ plus तो यह इसका हमारे पास adjoint आगया of B का अब हमने adjoint find करना 1 चाएगन किसका find करना A का तो A का nhा ravind करेंगे तो उसमें भी diagonal की जगां change करने है और non-diagonal के sign change करने है diagonal की जगां चाहेंगे तो minus 1 आजेगा 3 आजेगा तो क्या है minus 2 मायनिस 1 अब हमने क्या find करने है B का inverse बी का inverse था इन्वर्स की आगी बी इन्वर्स की अब हमने हैं, अब हम नहींड आँडिवम ऐन्यों को पतना है और ₃ःः यह किसा आगी। B inverse की अब हमने A inverse फाइंड करना है तो उसके लिए भी करना पड़ेगा 1 over A का टर्मिनेंट मल्टिपले अड्जॉइंड ओफ A अड्जॉइंड ओफ A तो A का टर्मिनेंट हमारे पास आया था माइनस 5 क्या था माइनस 5 अड्जॉइंड A की value उपर लिखी हुई है वही हम पुट करेंगे क्या हमारे पास माइनस 1, माइनस 2, माइनस 1 फिर और 3 आगे तो अब दोनों के inverse फाइंड हो गए है B का इप इनवर्स और A का इनवर्स तो आगे हमने B inverse डॉट A inverse फाइंड करने है B inverse डॉट A inverse फाइंड करने है वहलों अब दोनों को multiply करने है दोनों को क्या करने है multiply तो दोनों की value को multiply कर देते हैं तो इदर क्या आजएगा 1 over 2 into हमारे पास क्या आगे minus 5, minus 4, 3 और 2 इदर हम आगे क्या आजएगा multiply dot और 1 over minus 5 into minus 1, minus 2, minus 1 और 3 अब जो बाहिए 1 over minus 5 है और 1 over 2 ये आपस में multiply हो जाएंगे इनको बाकी आपस में multiply करेंगे 2, 5,000 क्या बनेगा minus का 10 बाकी आपस में multiply करेंगे तो क्या आजएगा minus 5, minus 4, 3, 2 तो ये हमारे पास पहले value आगे और दूसरे हमारे पास minus 1, minus 2, minus 1 और 3 तो अब पहले में row wise लगाएंगे arrow और दूसरे में column wise लगाएंगे पहले में क्या लगाने हमने row wise arrow और दूसरे में क्या लगाने column wise इससे multiplication असान हो जाती है हमारे पास तो बाहिर 1 over minus 10 एजटीज आगे हमारे पास अब tail को tail से multiply करेंगे plus head को head से तो tail को tail से करते हैं तो direct ही हम कर देते हैं minus minus plus 5 आगे हमारे पास उसके बाद plus minus minus फिर plus head को head से किया तो 4 बन जार 4 उसके बाद फिर जो है वो tail को tail से करेंगे तो minus 5 into minus 2 वो बन जागे plus का 10 minus 5 into minus 2 वो बन जागे plus का हमारे पास 10 उसके बाद माइनस प्लस माइनस 4 3s are 12 तो उसके बाद हमने next row में जाएंगे तो 3 into minus 1 minus 3 बन जाएंगे minus 2 1s are 2 उसके बाद second column से multiply करेंगे हम तो यह हमारे पास आदेगा 3 into minus 2 minus 6 उसके बाद plus 3 2s are 6 तो अब हमारे पास क्या आगे 1 over minus 10 इधर क्या बन गया 9 और यह बन गया minus का 2 यह बन गया minus 5 और यह minus ब्लस इस कट के 0 आगे तो यह हमारे पास क्या आगे be inverse dot a inverse be inverse dot a inverse तो इसका नाम एक विया नमबर हमने 2 रख दिया विया नमबर क्या रख दिया 2 तो अब आप equation number 1 भी देख सके हैं 1 और 2 को देखें दोनों आपस में equal हैं दोनों आपस में equal तो यह आप देख लेए equation number 1 थी उसके बाद वो हमारे पास equation number 2 थी दोनों आपस में क्या है equal तो कह लिखेंगे from equation 1 and 2 from equation 1 and 2 hence proved that hence proved that a b का inverse is equal to b inverse dot a inverse a b का inverse a b का inverse is equal to b inverse dot a inverse तो इस तरीके से आप लोगों ने इस question को solve करना था hope कि आप लोगों को तरीका समझा आगया होगा thank you and allah आपज